शुभ प्रभात प्यारे विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं papajabbachchethe पाठ के अभ्यास के प्रश्नोत्तर। papajabbachchethe पूरा पाठ हम पढ़ चुके हैं और पूरे पाठ की कहानी को हम समझ चुके हैं। आपने पाठ में देखा पापा सबसे पहले चौकीदार बनना चाहते थे क्योंकि वो रात को जगना चाहते थे। उसके बाद पापा आइसक्रीम वाला बनना चाहते थे क्योंकि वो बच्चों को फ्री में आइसक्रीम देना चाहते थे और ख़ुद भी ढेर सारी आइसक्रीम खाना चाहते थे। फिर पापा शंटिंग का काम करना चाहते थे। उसके बाद एक दिन पापा ने सोचा कि वो कुत्ता बनना चाहते हैं और आखिर में उनको समझ में आया कि इंसान बनना सबसे अच्छा काम है। सबसे पहले हमें एक अच्छा इंसान बनना चाहिए और बाद में हम जो भी बनना चाहते हैं उसके बारे में सोचना चाहिए और साथ ही अपने फैसले को बार-बार नहीं बदलना चाहिए। जो भी चीज़ हम करने की सोचते हैं उस पर पक्का डटे रहना चाहिए और उसको पूरा करने के लिए मेहनत करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। पापा हर बार अपना इरादा बदल देते थे, कभी चौकीदार, कभी आइसक्रीम बेचने वाला, कभी शंटिंग करने वाला और बीच में तो उन्होंने वायुयान चलाने वाला, साथ में चरवाहा बनने की सोची और साथ में जहाजी के बारे में भी सोचा। तो कितने सारे इरादे बदले। हमें बार-बार अपने इरादों को बदलना नहीं चाहिए, बल्कि एक बात को सोचकर उसी के लिए मेहनत करनी चाहिए। आइए प्यारे विद्यार्थियों, अभ्यास के प्रश्न उत्तर देखते हैं। सबसे पहले तुम्हारी बात। तुम्हारी बात से जितने भी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे उसमें आपको अपना उत्तर लिखना है, क्योंकि ये आपकी बात है और आपकी बात आप ही तो जान सकते हैं, मैं कैसे जान सकती हूँ। तो पहला जो प्रश्न आपसे पूछा गया है, पापा ने जितने काम सोचे उनमें से तुम्हें सबसे दिलचस्प काम कौन सा लगता है और क्यों। अब जितने भी काम उन्होंने सोचे करने के, अब आपको कौन सा पसंद आया। अब ज़रूरी थोड़ी ना कि जो काम मुझे पसंद आएगा वो आपको भी पसंद आएगा, तो हर बच्चे का उत्तर अलग हो सकता है। आपको चौकीदार का काम पसंद आया तो आप उसके बारे में लिखिए और साथ में कारण भी बताना है कि क्यों पसंद आया। आइसक्रीम बेचने वाले का काम पसंद आया या शंटिंग करने वाला काम पसंद आया या वायुयान चलाने वाला काम पसंद आया, जहाजी बनने का काम पसंद आया या फिर कुत्ता बनने का काम पसंद आया। तो सभी बच्चों ने अपनी बात लिखनी है। आप क्या सोचते हैं, आपको कौन सा काम सबसे ज़्यादा दिलचस्प लगा। अब मान लीजिए किसी को वायुयान चालक बनना सबसे अच्छा लगा, तो अपना उत्तर कैसे लिख सकते हैं। मुझे वायुयान चालक बनना सबसे दिलचस्प काम लगा क्योंकि वायुयान चालक बनकर मैं आसमान में उड़ने का मज़ा ले सकता हूँ। इसी प्रकार से आपको जो काम पसंद आया है आप अपने उत्तर में उस काम को लिखेंगे और क्यों पसंद आया है वो कारण भी बताएंगे।
ख भाग है, क्या तुम्हें भी घर में बताया जाता है कि तुम्हें बड़े होकर क्या काम करना है? कौन कौन कहता है, क्या कहता है? क्या आपके घर में भी मम्मी पापा, दादा दादी, भैया दीदी, चाचा चाची कोई कहता है कि बेटा बड़े होकर ये काम करना? तो उसके बारे में बताना है कि मम्मी क्या कहती है, पापा क्या कहते हैं, घर के बाकी सदस्य क्या कहते हैं। तो ये भी आपकी बात है। अब ये बात मुझे कैसे पता हो सकती है? इसका उत्तर भी सभी बच्चों को अपना सोचकर लिखना है। कुछ इस प्रकार से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। हाँ, मुझे घर में भी बताया जाता है कि मुझे बड़े होकर क्या काम करना है। मेरी मम्मी कहती है कि मैं डॉक्टर बनूं, जबकि पापा कहते हैं कि मैं इंजीनियर बनूं। इसी तरह से आपके मम्मी क्या कहते हैं, आपके पापा क्या कहते हैं, उसके बारे में आपने लिखना है। ग भाग है, अपने मम्मी या पापा से पता करो कि वे जब बच्चे थे तब बड़े होकर क्या-क्या करने की सोचते थे। अब ये भी आपकी बात है, आपके मम्मी पापा की बात है। आप अपने मम्मी पापा से पता करें कि वो बचपन में क्या-क्या सोचते थे, क्या-क्या बनना चाहते थे। तो ये सारी बातें तो आपको पता करनी है और आपको ही इसका उत्तर लिखना है। मैं कैसे पता लगा सकती हूँ आपके मम्मी पापा क्या सोचते थे? ठीक है प्यारे बच्चों, इसीलिए इन सभी के उत्तर आपने खुद लिखने की कोशिश करनी है। मान लीजिए आपके मम्मी पापा कुछ इस तरह से बता सकते हैं, मेरे पापा जब बच्चे थे तब उन्हें खेलने में बहुत मज़ा आता था, इसलिए वह खिड़की बनाना चाहते थे। बाद में जब स्कूल में उन्होंने देखा कि सारे बच्चे टीचर का कहना मानते हैं तो उन्होंने टीचर बनने की सोची। फिर उन्हें लगा कि ड्राइवर बनने में तो बहुत मज़ा है, खूब घूमने को मिलेगा। फिर उन्होंने सोचा कि वे पुलिस वाला बनकर सब पर रोब जमाएंगे। तो इस तरह से आप भी अपने मम्मी पापा से पूछकर अपना उत्तर लिख सकते हैं। घ भाग है, अपने घर के किसी भी एक सदस्य से उसके काम के बारे में जानकारी हासिल करो। पता करो उनके काम को किस नाम से जाना जाता है, उस काम को अच्छी तरह करने के लिए कौन-कौन सी बातें मालूम होनी चाहिए, उन्हें अपने काम में किन बातों से परेशानी होती है। अपने घर के सदस्यों से बात करनी है। मान लीजिए आपकी मम्मी टीचर है तो उनसे आप बात कर सकते हैं, आपके पापा अगर इंजीनियर हैं उनसे बात कर सकते हैं, या आपके पापा कोई भी काम करते हैं, मम्मी कोई भी काम करती है, तो उनके काम के बारे में जानिए और पता लगाइए कि हमें किन-किन बातों से परेशानी होती है काम को करने में और कौन-कौन सी बातें अच्छी लगती हैं। कुछ प्रश्न आपकी कहानी से आगे भी दिए गए हैं, आइए इनको पढ़ते हैं। शुरू शुरू में पापा चौकीदार बनना चाहते थे। चौकीदार रात को काम भी करते हैं, इसके अलावा और कौन-कौन से कामों में रात को जगना पड़ता है। पापा कई तरह के काम करना चाहते थे। क्या तुम किसी व्यक्ति को जानते हो जो एक से ज़्यादा तरह के काम करता है? उस व्यक्ति के बारे में बताओ। तो ये कहानी से आगे के कुछ प्रश्न हैं, आइए इनका उत्तर हम कैसे लिख सकते हैं देखते हैं।
क भाग के उत्तर में हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, अस्पताल में काम करने वाले डॉक्टर और नर्सों को रात को जगना पड़ता है, ड्राइवर को जगना पड़ता है, पुलिस वाले को ड्यूटी देने के लिए जगना पड़ता है, फौजी भी रात को जगते हैं, कॉल सेंटर में काम करने वाले व्यक्ति भी रात को जगकर अपना काम करते हैं। अगर आपको भी किसी ऐसे काम के बारे में पता है जिसमें रात को जगना पड़ता है तो आप उसका नाम भी लिख सकते हैं। ख भाग के उत्तर में आप कुछ ऐसे लिख सकते हैं, मेरे पड़ोसी अंकल एक से ज़्यादा तरह के काम करते हैं। वे सुबह सुबह दूध बांटते हैं, फिर एक फैक्ट्री में ड्यूटी करने जाते हैं, शाम को गोलगप्पे की दुकान लगाते हैं। आप भी अपने घर में, अपने आसपास में कुछ ऐसे व्यक्तियों को जानते हैं जो एक से ज़्यादा काम करते हैं तो आप उनके बारे में लिख सकते हैं। आप अपनी मम्मी के बारे में भी लिख सकते हैं। अगर आपकी मम्मी काम भी करती है, घर भी संभालती है तो आप लिख सकते हैं कि मेरी माँ घर पर खाना भी बनाती है, घर का काम भी करती है, बाहर ऑफिस में काम करने जाती है, फिर हमें ट्यूशन पढ़ाती है, हमारा होमवर्क करवाती है। तो इस तरह से आप किसी का भी नाम लिख सकते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, आओ खेलें शेख चिल्ली कहता है। तो ये आपका मज़ेदार गेम है जो आप अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार के सदस्यों के साथ खेल सकते हैं। आइए देखते हैं इस खेल को कैसे खेला जाता है। पापा अपने पैर से कान के पीछे नहीं खुजा पाते थे। आओ देखें तुम कौन कौन से काम कर सकती हो। एक खेल खेलते हैं। खेल का नाम है शेख चिल्ली कहता है। तुम में से एक बनेगा शेख चिल्ली। जो शेख चिल्ली कहेगा बाकी सबको वैसे ही करना है। शेख चिल्ली इस तरह के आदेश दे सकता है। शेख चिल्ली कहता है, अपने दाएं हाथ को सिर के पीछे से ले जाकर नाक को पकड़ो और आपको पूरा करना होगा। अपने दाएं हाथ को दाईं टांग के नीचे से ले जाकर दायां कान पकड़ो। तो मैं उम्मीद करती हूँ दायां और बायां, लेफ्ट और राइट आपको पता होगा। शेख चिल्ली कहता है, खड़े होकर झुको, अपने हाथों से पैरों को छुओ, सिर अपने घुटनों से लगाओ। ध्यान रहे तुम्हें केवल वही आदेश मानना है जिसके साथ जुड़ा हो शेख चिल्ली कहता है। अगर तुमने कोई और आदेश मान लिया तो तुम खेल से बाहर हो जाओगे। जब भी कोई व्यक्ति आपसे कहेगा कि शेख चिल्ली कहता है ये काम करो, तभी आपने उस काम को करना है। अगर कोई सीधे काम करने के लिए कहेगा तो आप उस काम को नहीं करेंगे। अगर आपने गलती से वो काम कर लिया तो आप खेल से आउट हो जाएंगे। तो बड़ा ही मज़ेदार गेम है शेख चिल्ली कहता है। आप भी अपने दोस्तों के साथ मिलकर इसको खेल सकते हैं या फिर घर के सदस्यों के साथ मिलकर इसको खेल सकते हैं और इसमें आप मज़ेदार मज़ेदार बातें लिख सकते हैं जिनको आप दूसरों से पूरा करवा सकते हैं। तो बड़ा ही अच्छा गेम है। सभी बच्चे इस मज़ेदार खेल को अपने दोस्तों के साथ मिलकर खेल सकते हैं, अपने भाई बहन के साथ मिलकर खेल सकते हैं।
आइए अगला प्रश्न देखते हैं, सोच विचार, यानी कि आपको कुछ सोचना है, कुछ विचार करना है। अफसर के जाने के बाद पापा बहुत सोचते रहे, बताओ वह क्या क्या सोच रहे होंगे। सही का निशान लगाओ। कुछ आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं। यह अफसर आखिर है कौन? अब मैं रोज रोज अपना इरादा नहीं बदल सकता। कुत्ता बनना बड़ा कठिन काम है। ये फौजी अफसर मुझ पर हंसा क्यों नहीं? बाकी सब तो हंसते हैं। इस अफसर को कुत्ता बनना नहीं आता, इसलिए मुझे बहका रहा है। अब आप सोचिए और बताइए, पापा ने क्या क्या अपने मन में सोचा होगा, क्या क्या विचार किया होगा फौजी अफसर के बारे में। पापा ने अपने मन में कुछ इस प्रकार से सोचा होगा, यह आखिर अफसर है, अब मैं रोज़ रोज़ अपना इरादा नहीं बदल सकता, कुत्ता बनना बड़ा कठिन काम है, ये फौजी अफसर मुझ पर हंसा क्यों नहीं, बाकी सब तो हंसते हैं, इस अफसर को कुत्ता बनना नहीं आता इसलिए मुझे बहका रहा है। और जो दो हमारे खाली स्थान हैं उसमें आप लिख सकते हैं, मुझे तो पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं, मैं इंसान बनना चाहता हूँ। तो इस तरह से आपने जो खाली स्थान है उनको पूरा करना था और हमने पूरा किया, मुझे तो पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं और मैं इंसान बनना चाहता हूँ। इसलिए हमारा सही उत्तर होगा, मुझे तो पता नहीं कि इंसान किसे कहते हैं, मैं इंसान बनना चाहता हूँ। इन दोनों पर आप सही का निशान लगाएंगे। अगला हमारा प्रश्न है, अगर पापा ने कहा अपना ठेला मैं स्टेशन के पास ही खड़ा करूँगा, अगर तुम पापा की जगह होती तो ठेला कहाँ लगाती, ऐसा तुमने क्यों तय किया? ख भाग में आपसे पूछा गया है, अगर तुम रेल से सफ़र करोगी तो तुम्हें प्लेटफॉर्म और रेलगाड़ी में कौन-कौन से लोग नजर आएंगे। इन दोनों के उत्तर आपने लिखने हैं। अब हमेशा की तरह ये सवाल भी आपने खुद सोच के लिखना है। कुछ इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। क भाग के उत्तर में, अगर मैं पापा की जगह होती तो बाजार में ठेला लगाती, ऐसा मैंने इसलिए तय किया क्योंकि बाजार में अधिक बिक्री होगी, बहुत सारे लोग आएंगे और ठेले से आइसक्रीम खरीदेंगे। ख भाग का उत्तर आप कुछ ऐसे लिख सकते हैं, प्लेटफॉर्म और रेलगाड़ी में मुझे मुसाफिर, कुली, टीटी, सिपाही, सामान बेचने वाले और बहुत सारे लोग नज़र आएंगे। क्योंकि जब आप रेलवे स्टेशन पर जाते हैं, प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, रेलगाड़ी में जाते हैं, तो ये सभी व्यक्ति आपको देखने को मिलते हैं। आपको कुछ और वस्तुएं नज़र आती हैं या किसी और व्यक्ति के बारे में ध्यान आ रहा है तो आप उसको भी अपने उत्तर में लिख सकते हैं। अगला हमारा प्रश्न है परिवार। पापा के पापा को दादा कहते हैं, इन्हें तुम अपने घर में क्या कहकर बुलाओगी? अब आपसे कुछ सदस्यों के नाम पूछे गए हैं कि इस तरह के रिश्ते वाले जो सदस्य होते हैं हमारे घर में उनको हम क्या कहेंगे। पापा के पापा यानी दादा, पापा की माँ यानी दादी, पापा के बड़े भाई यानी कि ताऊ, पापा की बहन यानी कि बुआ, पापा के छोटे भाई यानी कि चाचा, माँ के पापा यानी कि नाना, माँ की माँ नानी, माँ के भाई मामा, माँ की बहन मौसी, बहन के पति जीजा। इस तरह से आप इनके नाम लिख सकते हैं और आप सभी बच्चों को इनके बारे में पता भी है क्योंकि घर में इन रिश्तों के बारे में आप अच्छे से जानते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, एक शब्द के बदले दूसरा। पापा को वायुयान चालक बनने की सूझी, इसके बाद उन्होंने अभिनेता बनने की सोची, इसके अलावा वह जहाजी भी बनना चाहते थे। पाठ में हमने देखा पापा क्या-क्या बनना चाहते थे। ऊपर के वाक्यों में उन्होंने और वह का इस्तेमाल पापा की जगह पर हुआ है। हम अक्सर एक ही शब्द को दोहराने की बजाय उसकी जगह किसी दूसरे शब्द का इस्तेमाल करते हैं, जैसे मैं, तुम, इस, ऐसे शब्दों का हम प्रयोग करते हैं। पूरे पाठ में हमने जहाँ पर भी पापा की बात हुई हर जगह हमने पापा शब्द का प्रयोग नहीं किया, बल्कि वह क्या बनना चाहते हैं, उन्होंने क्या किया, उनको क्या पसंद था, इस तरह से ऐसे शब्दों का प्रयोग हम पापा के नाम की जगह प्रयोग करते हैं। पाठ में से ऐसे शब्दों के पांच उदाहरण छांटो, इनकी मदद से वाक्य बनाओ। हम पाठ में से छांट कर कुछ वाक्य लिख सकते हैं, जैसे कि पापा जब बच्चे थे तो उनसे अक्सर पूछा जाता था। हमने उनसे शब्द का प्रयोग पापा की जगह पर किया है, मगर उनका जवाब हर बार अलग-अलग होता था। यहाँ पर उनका शब्द भी हमने पापा के लिए प्रयोग किया है। उन्हें पक्का यकीन था कि वे बड़े होकर चौकीदार ही बनेंगे। उन्हें शब्द भी हमने पापा की जगह प्रयोग किया है। यह सचमुच समस्या थी, यह शब्द का प्रयोग हमने यहाँ पर किया है। उसे अगली यात्रा के लिए तैयार करना होता है, तो यहाँ पर हमने उसे शब्द का प्रयोग किया है। इनकी मदद से कुछ वाक्य बना सकते हैं, जैसे उनसे का प्रयोग करके राधा ने उनसे कोई बात नहीं की, उनका प्रयोग कर सकते हैं। अभिनव उनका बड़ा भाई है। उन्हें का प्रयोग करके हम वाक्य बना सकते हैं, उन्हें क्या पसंद है। यह का प्रयोग करके यह पूनम की किताब है। उसे उसे आइसक्रीम बहुत अच्छी लगती है। इस प्रकार से आप भी अपने नए वाक्य बना सकते हैं जिनमें उनसे, उनका, उन्हें, यह, उसे इस तरह के शब्दों का प्रयोग किया गया हो। अगला हमारा प्रश्न है, कौन किसमें तेज। सभी बच्चे और बड़े किसी न किसी काम में माहिर होते हैं। कोई साइकिल चलाने में होशियार होता है तो कोई चित्र बनाने में तेज होता है। तुम्हारे दोस्तों और परिवार में कौन किस काम में माहिर है, उनके नाम लिखो। यानी ये प्रश्न का उत्तर तो सिर्फ आप ही लिख सकते हैं, क्योंकि आपने अपने दोस्तों के नाम लिखने हैं या परिवार के सदस्यों के नाम लिखने हैं। अब देखते हैं क्या-क्या पूछा गया है आपसे। जो बढ़िया कहानी गढ़ सकते हैं, ऐसा कोई आपका दोस्त है जो अच्छी सी कहानी लिख सकता है या परिवार का कोई सदस्य है तो उसका नाम लिखना है।
जो खूबसूरत कढ़ाई कर सकते हैं, जो कलाबाजियाँ खा सकते हैं, जो दूसरों की बढ़िया नकल उतार सकते हैं। अगर आप भी अगर दूसरों की नकल उतारते हैं तो आप अपना नाम भी लिख सकते हैं। जो हाथ से बढ़िया स्वेटर बुन सकते हैं, आपकी मम्मी, दादी, नानी जो भी बुनती है उसका नाम लिखिए यहाँ पर। जो सबके सामने किसी चीज़ के बारे में दो मिनट तक बता सकते हैं, जो कठिन पहेलियाँ सुलझा सकते हैं, जो खुलकर ज़ोर से हंस सकते हैं, आपके परिवार में दोस्तों में जो बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसता है उसका नाम लिख सकते हैं, जो तरह तरह की आवाज़ें बना सकते हैं, जो अंदाजे से ही चीज़ों का सही माप या वज़न बता सकते हैं, जो बढ़िया अभिनय कर सकते हैं, अभिनय यानी एक्टिंग कर सकते हैं, जो बेकार पड़ी चीज़ों से सुंदर चीज़ें बना सकते हैं, वेस्ट मटेरियल से कोई नई और सुंदर चीज़ बनाता उसका नाम आप यहाँ लिख सकते हैं। इसलिए सभी बच्चों ने अपने परिवार के सदस्यों से, अपने दोस्तों से पूछकर या जो काम करने में माहिर है आप उनका नाम पहले से ही जानते हैं तो इनका नाम यहाँ पर आपने लिखना है। हर किसी बच्चे का उत्तर अलग होने वाला है क्योंकि आपके दोस्तों के नाम लिखने हैं या आपके परिवार के सदस्यों के नाम लिखने हैं। अगला हमारा प्रश्न है, तुम किन किन चीज़ों में माहिर हो, यह भी बताओ। माहिर होना यानी बहुत अच्छे से कर पाना। ऐसी कौन से कौन से काम हैं जो तुम बहुत अच्छे से कर पाते हो, सभी बच्चों को लिखना है। जैसे कि आपको ड्राइंग करना बहुत अच्छे से आता है, आपको पेंटिंग करना बहुत अच्छे से आता है, क्रिकेट खेलना बहुत अच्छे से आता है, गाना गाना बहुत अच्छे से आता है। बहुत सारे ऐसे काम हैं जो आप बहुत अच्छे से कर पाते हैं। सभी बच्चों को अपना अपना नाम लिखना है। जो भी काम आप बहुत अच्छे से कर पाते हैं उसी का नाम आपने लिखना है। अगर कोई खेल भी आप अच्छे से खेल पाते हैं तो उसका नाम भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे कि लूडो आप बहुत अच्छा खेलते हैं या फिर गिटार आप बजाते हैं, कोई भी काम जिसमें आप माहिर हैं, परफेक्ट हैं, उसका नाम आपने यहाँ पर लिखना है। अगला हमारा प्रश्न है, कैसे थे पापा? नीचे लिखी पंक्तियाँ पढ़ो, इन पंक्तियों के आधार पर बताओ कि तुम पापा के बारे में क्या सोचती हो। सबसे पहली पंक्ति है, पापा के पास जवाब हमेशा तैयार होता था। ऐसा लगता है कि पापा बहुत चतुर थे, यानी बहुत समझदार थे। कोई भी बात पूछो तो पापा उसका जवाब दे देते थे। पापा का जवाब हमेशा अलग-अलग होता था। ऐसा लगता है कि अब इस खाली स्थान को आपने पूरा करना है। आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, ऐसा लगता है कि पापा का मन बहुत चंचल था। मैं छोटे बच्चों को मुफ्त में आइसक्रीम दिया करूँगा। ऐसा लगता है कि पापा बच्चों से बहुत प्यार करते थे। रात में करने के लिए होता ही क्या है, रात में मैं चौकीदारी करूँगा। ऐसा लगता है कि पापा हर काम को करने के लिए तैयार रहते थे।
इस प्रकार से आप कोई नया उत्तर जो आपके मन में आ रहा है वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आपको कैसा लगता है कि पापा ऐसा काम क्यों करते हैं, उसी के हिसाब से आपने यहाँ पर अपना उत्तर लिखना है। प्यारे विद्यार्थियों, आज हमने papajabbachchethe पाठ के अभ्यास के प्रश्नोत्तर किए हैं। आशा करती हूँ आपको प्रश्नोत्तर समझ में आए होंगे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए पाठ के साथ। वीडियो आपको कैसा लगा मैसेज करके ज़रूर बताइएगा। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और मज़े से पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। meribhashahindibhasha परिवार से जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।